Hello to all my beautiful souls, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। और मैं फिर से आज एंजल गाइडेंस लेकर आई हूँ सभी के लिए। हम फिर से देखेंगे कि आज हमारे लिए क्या मैसेज है गॉड के, एंजल्स, यूनिवर्स हमें क्या मैसेज देना चाहते हैं आप। तो शुरू करेंगे रीडिंग को, लेकिन उससे पहले हम अपना एक रिचुअल करेंगे। आई होप आप सभी को कार्ड प्रॉपर दिख जाएंगे यहाँ से। Thank you, thank you so much God, thank you so much angels, thank you so much universe, thank you, thank you, thank you so much God, thank you so much angels, thank you so much universe. Please मुझे गाइड करें प्रभु, प्लीज़ मुझे बताएं कि आज हमारे लिए और हमारे व्यूअर्स के लिए क्या मैसेज है। जीवन की ऐसी कौन सी कठिनाई है जिसके लिए आप हमें मार्गदर्शन करना चाहते हैं। ऐसा कौन सा मार्ग है जिस पर आप चाहते हैं कि हम लोग चलें। जीवन की ऐसी कौन सी परेशानी है जिससे आप चाहते हैं कि हम बाहर निकलें। Thank you, thank you divine, thank you angels, thank you universe, thank you God. Please बताएं। Thank you angels, thank you universe, thank you, thank you spirit guides. Please बताएं हमारे लिए और हमारे व्यूवर्स के लिए आज आप क्या मैसेज देना चाहते हैं। Please, thank you, thank you so much, thank you. Okay, <clears throat> bottom of deck, Archangel Uriel, become a peace ambassador. तो हम शुरू करेंगे रीडिंग को। तो सबसे पहला जो कार्ड निकल कर आया है हमारे पास वो है king of the यूनिकॉर्न। You are blessed with majesty, vision and power. तो डियर फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे सभी व्यूअर्स के लिए ये मैसेज है, ये स्ट्रॉन्ग मैसेज है कि आप सभी लोग ब्लेस्ड हैं, ठीक है। मैजेस्टी ऑफ पावर, तो आप अपना विज़न जो है उसको बड़ा बनाइए, विस्तृत बनाइए। आप यहाँ पर कुछ खास काम के लिए आए हैं और आप सभी लोग बहुत बहुत महत्वपूर्ण हैं, बहुत ख़ास हैं। अपने आप को कभी भी ऐसा ना समझें कि मेरी कोई वैल्यू नहीं है या फिर मेरा जीवन यूँ ही निकलता जा रहा है और मैं किस लिए आया हूँ यहाँ, क्या करना है मुझे, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। या फिर कुछ ऐसे भी व्यूअर्स हमारे हो सकते हैं जो एक नियमित दिनचर्या के अनुसार अपना जीवन जी रहे हैं और उनको कभी-कभी लगता है कि सब बोरिंग सा है, सब अजीब सा है, चेंज होना चाहिए। तो डियर फ्रेंड्स, आपको ज़रूरत है अपने आप से जुड़ने की, अपने सोल पर्पज को सर्च करने की। तो यहाँ पर ये डिवाइन का मैसेज है कि आप सभी लोग ब्लेस्ड हैं और गॉड की आप पर कृपा है। अगला है closeness, your unicorn is so very close to you. तो हो सकता है कि आप लोग यहाँ पर बहुत ज़्यादा परेशान हों, चिंताग्रस्त हों, अपने आप को बहुत ज़्यादा अकेला फील कर रहे हों। तो डियर फ्रेंड्स, आपको अकेला फील करने की, अकेलापन महसूस करने की आवश्यकता नहीं है, ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपकी लाइफ में ये जो फेस है ये कुछ बदलाव को लाने वाला है। आपके अंदर स्पिरिचुअल लेवल पर कुछ परिवर्तन हो रहे हैं, आपके अंदर कुछ अजीब सी आपको आजकल लग रहा होगा कि पता नहीं क्या हो रहा है मुझे, क्या कर रहा हूँ, कुछ चीज़ें समझ में नहीं आ रही होंगी आपको। तो डियर फ्रेंड्स, ये थोड़ा सा बदलाव का टाइम है, चेंज का टाइम है। आप बिल्कुल भी चिंता ना करें क्योंकि आपके एंजल्स ने आपको प्रोटेक्ट किया हुआ है। आपको किसी भी तरह की कोई भी परेशानी या हार्म नहीं होगा कुछ भी। अगला है Archangel Michael, use the sword of truth to help the world. तो यहाँ पर ये मैसेज है आर्केंजल माइकल का कि अगर आप लोग परेशान हैं, कुछ लोग ऐसे हैं आपके आसपास जो बिट्रेयल करते हैं, उल्टा सीधा बोलते हैं आपको, आपको नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं, आपको ठेस पहुंचाते हैं, आपको दुख देते हैं, तो यहाँ पर आर्केंजल माइकल का मैसेज है कि आप जब भी दुखी हों उनको याद करें, उनको कॉल करें, उनको बुलाएं, वो आपके पास आएंगे और आपको पीस ऑफ माइंड देंगे, दिल की शांति देंगे। और आप जब भी ऐसा फील करें तो आप उनको ज़रूर बुलाएं। और ऐसी निगेटिविटी को कट करने के लिए आपको सच का सहारा लेना है। अगर कोई पर्सन ऐसा है जो आपको बार-बार परेशान कर रहा है तो आपको सच बोलने की ज़रूरत है। बेशक अगर रिश्ते ख़त्म हो रहे हैं और आपकी भलाई के लिए ऐसा हो सकता है तो उन रिश्तों को ख़त्म करें, सच्चाई बोलें, हकीकत बोलें, बेवजह उन रिश्तों को बोझ ना ढोएं कि नहीं ये ऐसा है, मेरे साथ रिलेशनशिप है, ये मेरा सगा है, ये मेरा ऐसा है, तो उन चीज़ों में ना पड़ें। जो चीज़ आपके लिए सही है, जो आपकी आत्मा को अपलिफ्ट करे, जो आपको जीवन में आगे बढ़ने में सपोर्ट करे, वही चीज़ आपके लिए अच्छी है। और ऐसी ही चीज़ों को आपको इनकरेज करना है, अपनी लाइफ में लेकर आना है।
अगला है blessings. Count your blessings and the and the good in your life will multiply. तो ये मैसेज कल भी था, हमारी जो कैंडल वैक्स रीडिंग थी उसमें भी ये निकल के आया था कि आपको ग्रेटिट्यूड पे करना है। तो यहाँ भी वही मैसेज है डियर फ्रेंड्स कि आपकी लाइफ में जितनी भी ब्लेसिंग्स हैं आप उनको काउंट करिए कि गॉड ने आपको अच्छा शरीर दिया है, खाने के लिए अच्छा भोजन दिया है, पहनने के लिए अच्छे कपड़े दिए हैं, एक सुंदर सा घर है रहने के लिए, अच्छी ताज़ी खुली हुई सांस ले सकते हैं आप, आज़ादी के माहौल में फ्रेश एयर ले सकते हैं, फल फ्रूट हर चीज़ आपको मिल रही है। उनके लिए गॉड को ग्रेटिट्यूड पे करिए, क्योंकि बहुत से ऐसे लोग भी होते हैं जो हाथ पैरों से लाचार होते हैं, जिनके हाथ नहीं हैं, किसी के पैर नहीं हैं, कोई आंखों से नहीं देख सकता, किसी के कुछ प्रॉब्लम है। तो उन सब लोगों को देखिए और अपने आप को ब्लेस्ड फील कीजिए कि गॉड ने आपको कितना अच्छा बनाया है और आपकी लाइफ में जो भी अच्छी अच्छी चीज़ें हैं सबके लिए, इवन मैं तो ये कहूँगी कि अगर आपके साथ कुछ बुरा भी घटित हो रहा है तो उसके लिए भी आप गॉड को ग्रेटिट्यूड पे करिए, क्योंकि ये हमारे कर्मा हैं जो किसी न किसी तरीके से रिलीज़ हो रहे हैं। तो आप जितना गॉड को थैंक्स बोलेंगे, आपकी जीवन में जो भी चीज़ें हैं उनके लिए जितना आप उनको थैंक्स बोलेंगे, जितना आप उनको धन्यवाद देंगे, उतनी ही आपकी खुशियों में, आपकी ब्लेसिंग्स में बढ़ोतरी होगी, वो उतना ही ज़्यादा मल्टीप्लाई होती जाएंगी। और ये ऐसा मेरा भी मानना है, क्योंकि मैंने खुद ने अपनी लाइफ में ये चीज़ महसूस की है, इसीलिए मैं आपको बता पा रही हूँ। अगला कार्ड है mystery. Explore the unknown, the unexpected awaits you. तो यहाँ पर बहुत से लोगों के लिए कुछ अनएक्सपेक्टेड ब्लेसिंग्स आने वाली हैं और कुछ लोग, हमारे कुछ व्यूअर्स अगर ऐसे हैं यहाँ पर जिनका बार-बार दिल टूट रहा है, जो सच्चा प्यार तो बहुत करते हैं लेकिन सामने की ओर से उनको वो रिस्पॉन्स नहीं मिलता है और वो टूटा हुआ दिल लेकर फिर से बैठ जाते हैं। तो यहाँ पर डिवाइन का मैसेज आ रहा है कि आप लोगों के लिए बहुत बेटर रिलेशनशिप आने वाला है। एक ऐसा पर्सन आपको मिलने वाला है या मिलने वाली है जो सचमुच में आपकी भावनाओं को समझेगी, आपके दिल को समझेगी। और ये अनएक्सपेक्टेड होगा, ये मिस्ट्री है, अभी आपको नहीं पता है कि कौन आने वाला है। ये सब अभी फ्यूचर में छिपा हुआ है, भविष्य की गहराइयों में छिपा हुआ है। तो डियर फ्रेंड्स, दुखी मत होइए, खुश हो जाइए। गॉड आपके लिए सब अच्छा ही कर रहे हैं और गॉड को कभी भी कोसना नहीं है, क्योंकि वो कभी किसी को बुरा कर्मा नहीं देते हैं। ये हमारे खुद के कर्मा होते हैं जो हम अच्छा और बुरा पाते हैं, दर्द पाते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, आई होप कि आपको ये बातें समझ में आई होंगी। और जो हमारा बॉटम ऑफ डेक है वो है आर्केंजल यूरियल का।
Become a peace ambassador. तो यहाँ पर जो मैसेज निकल कर आया है वो ये है कि अगर आपने पास्ट में बहुत पेन सहा है, दुख दर्द सहा है, तो ये सब दर्द आपको इसलिए मिला कि आप दूसरों का भी दर्द समझ सकें और एक पीस एम्बेसडर अपने अंदर भी पीस को स्थापित करें और आपके आसपास जितने भी लोग हैं उनको भी पीसफुल पीसफुल अपनी बातों से खुश रखिए और उनको ऐसा माहौल क्रिएट करिए जिससे वो खुद को भी खुशियाँ महसूस करें या पीसफुल माहौल में महसूस करें। तो डियर फ्रेंड्स, ये थे आज के मैसेजेस। आई होप कि आप सभी को मैसेज पसंद आए होंगे। अगर पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा चैनल को और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे ये वीडियोस को शेयर करिएगा डियर फ्रेंड्स, क्योंकि बहुत से लोग, बहुत से लोग ऐसे हैं जो परेशान रहते हैं, उन्हें कुछ ना कुछ मार्गदर्शन चाहिए, कहीं से भी चाहिए। अगर आप लोग उनको ये वीडियो सेंड करेंगे या शेयर करेंगे तो हो सकता है कि मेरी आपकी तरह से किसी और को भी सांत्वना मिले, मन की शांति मिले सुनकर, और उनको ये एहसास हो कि गॉड उनकी प्रेयर्स को सुन रहे हैं और उनकी प्रेयर्स के बदले ही उनको डिवाइन ने ये मैसेज भेजा है। तो डियर फ्रेंड्स, थैंक यू मेरे साथ बने रहने के लिए, सब्सक्राइब करने के लिए चैनल को और अपना कीमती समय मुझे देने के लिए। तो thank you, thank you so much for watching.